तो आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है। और कल के लिए माफ़ी, कल चूँकि शूट पे बिजी था, संडे को स्पेशल इलेक्शन सीरीज़ जाता है तो उसके लिए शूट और बाकी भी चीज़ें थी, तो इसलिए कल आपके सामने हाजिर नहीं हो पाया। आज सैटरडे है, आज की कहानी रिकॉर्डेड है। और मैंने दो दिन पहले आपसे कहा था, उसमें बहुत सारे लोगों ने मेल लिखा कि एक कहानी थी जो ND TIWARI के बेटे रोहित शेखर तिवारी की कहानी, जिसमें उसकी मौत हुई थी दिल्ली में पंद्रह अप्रैल को, और उसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई, फिर पूछताछ की बीवी से, अपूर्वा शेखर से, और आखिर में पुलिस को ऐसे सबूत मिले जिसके बाद अपूर्वा शेखर को गिरफ्तार किया गया और फिर पुलिस कस्टडी मिली थी दो दिन की अदालत से। तो ये पूरी कहानी ये मैंने आपको डिटेल में सुनाया भी कि ND TIWARI जो दो दो स्टेट के चार बार चीफ मिनिस्टर रहे, गवर्नर रहे आंध्रा के, इसके अलावा सेंटर में कैबिनेट मिनिस्टर रहे, बड़े बड़े पोर्टफोलियो संभाले, और उसके बाद फिर रोहित शेखर नाम का लड़का था 2008 में, और वो ये कहता है कि मैं ND TIWARI का बेटा हूँ, और कोर्ट में लंबी लड़ाई चलती है। उसके बाद आखिरकार कोर्ट फैसला सुनाती है कि हाँ, रोहित शेखर जो है वो ND TIWARI का बेटा है, जिसके बाद ND TIWARI उसको अपनाते हैं, रोहित शेखर की माँ को अपनाते हैं उज्ज्वला शर्मा को, और फिर 2018 में बाकायदा लखनऊ में शादी करते हैं जब उनकी उम्र लगभग अट्ठासी साल थी, और फिर दर्जा देते हैं कानूनी उसको, रोहित शेखर को अपने बेटा होने का, और उज्ज्वला को शर्मा को अपनी बीवी होने का, और फिर उसके शादी के साल भर के बाद ही ND TIWARI की मौत हो जाती है। तो ये सारी कहानी आपको सुनाई, लेकिन आज जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो ये है कि अपूर्वा की ज़ुबानी रोहित शेखर के कत्ल की कहानी। यही मैंने इसमें टीज़र में भी दिया था। उसकी वजह यह है कि जब 24 तारीख को, 24 अप्रैल को अपूर्वा शेखर को दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार किया, कोर्ट में पेश किया, तो इस कत्ल से जुड़े हुए बाकी तमाम जो चीज़ें थी, जो साजिश थी, जो सबूत थे, जो कत्ल का मकसद मोटिव था, उसको जानने के लिए पुलिस हिरासत ज़रूरी थी, और इसीलिए क्राइम ब्रांच ने पुलिस हिरासत ली और दो दिन तक अपूर्वा से पूछताछ की। बाकायदा क्राइम ब्रांच के कुछ अफसर जो थे उन्होंने पूरी एक क्वेश्चन की लिस्ट तैयार की, सवालों की पूरी लिस्ट थी, और जो जो चीज़ें उनके दिमाग में था, कौन-कौन से ऐसे सवाल हैं जिसके जवाब नहीं मिल रहे हैं, कौन से ऐसे सबूत हैं जो अपूर्वा दे सकती है, क्योंकि अपूर्वा ऑलरेडी कन्फेशन कर चुकी थी, इकरार जुर्म कर चुकी थी। हालांकि ये बार बार मैं कह रहा हूँ कि कोर्ट में इसका कोई मतलब नहीं होता, वो कोर्ट में पलट भी सकती है, क्योंकि पुलिस कस्टडी में दिया गया बयान, पुलिस कस्टडी में किया गया इकरार जुर्म अदालत में मान्य नहीं होता। लेकिन फिर भी दो दिन तक पुलिस हिरासत में थी और पुलिस उसको उस क्राइम सीन पे ले गई, मतलब रोहित शेखर के घर, उसके बेडरूम में, और पूरा रिकंस्ट्रक्ट किया उस सीन को कि उस पंद्रह अप्रैल को क्या हुआ था उस घर में। और फिर तमाम सवाल जवाब, रोहित शेखर के रिश्ते क्या थे, दोनों मियाँ बीवी में कैसे रिश्ते थे, ऐसी कैसी नौबत आ गई कि एक पत्नी ही अपने पति का कत्ल करती है। तो 48 घंटे तक अपूर्वा शेखर दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच के हिरासत में रही और इस दौरान उससे लगातार सवाल जवाब किए गए, पूछताछ हुई और उसके बाद फिर अदालत ने अपूर्वा को न्यायिक हिरासत यानी जुडिशल कस्टडी में तिहाड़ जेल भेज दिया। इस वक्त वो अब तिहाड़ जेल में है और अब पुलिस जो भी पूछताछ हुई है उसके सहारे जो भी सबूत इकट्ठा किया उन सबको जोड़कर वो एक चार्जशीट दाखिल करेगी अदालत में, जिसके बाद मुकदमे की सुनवाई शुरू होगी। लेकिन यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि 48 घंटे जब अपूर्वा दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच की हिरासत में रही तब उसने क्या-क्या कहा। तो क्राइम ब्रांच के जो हमारे सोर्सेज हैं पुलिस में, हमारी टीम के जो हैं, तो जो जिन अफसरों ने पूछताछ की उनमें से कुछ ने जो पूरी कहानी सुनाई है अपूर्वा के बिहाफ पे, वही आपके सामने मैं आज कहानी रख रहा हूँ। <coughs> जो पहली चीज़ थी, चूँकि अपूर्वा मान चुकी थी कि उसने रोहित का कत्ल किया है और जब उससे बातचीत हुई फिर पूछताछ के दौरान, तब अपूर्वा ने यह कहा था कि लगभग शादी को साल भर पूरे होने वाले हैं और जब से उसकी शादी हुई है अब वो पहली बार अपने आप को आज़ाद महसूस कर रही है और एक तरह से खुश महसूस महसूस कर रही है। उसे लगता है कि एक बड़ा बोझ, एक बड़ा कांटा उसकी ज़िंदगी से हट गया। वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को लेकर इतनी परेशान थी। इसके बाद पूरी पूछताछ में जो कहानी है अब मैं उसको आपको सिलसिलेवार सुनाने की कोशिश करता हूँ। अपूर्वा ने पहले अपने बारे में बताया। वो इंदौर में थी, इंदौर में प्रैक्टिस करती थी और फिर कुछ कुछ उसकी जान पहचान हुई तो इंदौर में कोर्ट के अलावा फिर वो चूँकि पेशे से वकील थी, वो दिल्ली आई, सुप्रीम कोर्ट में उसने प्रैक्टिस शुरू कर दी। लेकिन उसके अंदर एक ये था कि सिर्फ वकालत तक मामला नहीं रहना चाहिए, उसे पॉलिटिक्स में जाना था, पॉलिटिशियन बनना था, नेता बनना था, चुनाव लड़ना था। और ये कॉलेज टाइम से उसके अंदर एक ख्वाहिश थी कि उसे पॉलिटिक्स के फील्ड में जाना है। लेकिन पेशा जो है उसको वकील बना गया और वो इंदौर और सुप्रीम कोर्ट में दोनों जगह प्रैक्टिस करती थी। इस दौरान शादी की उम्र हुई तो वो मैट्रिमोनियल साइट के ज़रिए अपने लिए लड़का ढूंढ रही थी। उसी मैट्रिमोनियल साइट पे ढूंढते ढूंढते एक दिन उसको रोहित शेखर का प्रोफाइल दिखाई दिया। इससे पहले ये दोनों बिल्कुल एक दूसरे को जानते भी नहीं थे। रोहित शेखर ने भी ये प्रोफाइल डाला हुआ था, 2017 में डाला था। <coughs> तो जब रोहित शेखर का उसने प्रोफाइल पढ़ा और जैसे ही उसने लास्ट में देखा कि ये फॉर्मर चीफ मिनिस्टर और गवर्नर और कैबिनेट मिनिस्टर ND TIWARI का बेटा है, तो फ़ौरन उसका इंटरेस्ट जागा और उसने पूछताछ में पुलिस को बताया, चूँकि उसके अंदर एक ख्वाहिश थी कि वो पॉलिटिक्स में जाए, नेता बने, चुनाव लड़े, तो उसे लगा कि रोहित शेखर बिल्कुल सही आदमी है उसके लिए, इसलिए कि एक तो वो इतने बड़े पॉलिटिशियन का बेटा है, दूसरा उसने अपने ND TIWARI से उन बेटा होने का कानूनी जंग जीता, उस वक्त उसके सारे मीडिया में भी उसने पढ़ा जाना। तो जब उसे एहसास हुआ कि ये वही रोहित शेखर है तो उसने कहा कि फिर इसी से शादी करनी चाहिए कि इससे शादी करने का ये फ़ायदा होगा कि ये पॉलिटिकल बैकग्राउंड से फैमिली है और आगे चलकर उसे भी पॉलिटिक्स में एंट्री मिल सकती है। तो ये एक वजह थी जिसकी वजह से अपूर्वा ने रोहित शेखर से शादी करने का फैसला किया। इसके बाद मैट्रिमोनियल साइट के ज़रिए दोनों में कांटेक्ट होता है, संपर्क होता है, फिर दोनों मिलते हैं और पहली मुलाकात लखनऊ में होती है। मिलने के बाद दोनों में दोस्ती होती है, कई महीने तक दोनों डेटिंग करते हैं। इस बीच में चूँकि सुप्रीम कोर्ट में भी वो प्रैक्टिस करती थी तो लाजपत नगर में एक घर, एक फ्लैट उसने, अपूर्वा ने रेंट पे ले रखा था, किराए पे, और वो अक्सर दिल्ली में भी रहती थी। तो जब दिल्ली में रहती थी तो रोहित शेखर से भी मुलाकात होती थी और इस बीच में दोनों के रिश्ते बढ़ते गए। बहुत ज़्यादा करीब आने के बाद इसका ये कहना है कि एक वक्त ऐसा था कि शायद रोहित शेखर इससे शादी नहीं करना चाहता था, लेकिन अपूर्वा ने फिर अब उसके ऊपर प्रेशर डालना शुरू किया कि तुम्हें मुझसे शादी करनी पड़ेगी। और ये अपूर्वा का बयान है कि उसके दबाव की वजह से ही रोहित शेखर ने उससे शादी की और शादी की जो तारीख थी वो मई 2018। तो शादी करने के बाद, लेकिन इसका ये था कि इसके दबाव में उसने आके शादी की। अपूर्वा ने बयान दिया कि शादी जब इसने की तो मुश्किल से हफ्ते भर तक सब कुछ ठीक रहा। हफ्ते भर के बाद ही अचानक उसे लगा कि उसने गलत फैसला ले लिया है और ये शादी बिल्कुल नहीं चल सकती। इसकी वजह ये थी कि उस शादी के दौरान जाहिर सी बात है रोहित शेखर के बहुत सारे जो जानने वाले हैं, रिश्तेदार हैं, वो तमाम लोग भी आए थे शादी में, शिरकत किया उन्होंने। और इन्हीं रिश्तेदारों में से एक रिश्तेदार के साथ रोहित शेखर की करीबी जब अपूर्वा ने देखी तो उसे खटका लगा और वो थी एक रोहित के दूर के रिश्तेदार की पत्नी थी। लेकिन बाकी रिश्तेदार जो शादी में जमा हुए, उसके बाद बाकी के फंक्शन में घर में जमा हुए, उन सब का व्यवहार, उनका बर्ताव और उस रिश्तेदार की वाइफ का बर्ताव, दोनों में फ़र्क था। और उसने कहा उसे पहली बार यह लगा कि ये सिर्फ रिश्तेदारी का मामला नहीं है बल्कि इसके आगे भी कुछ और है।
और यहीं से इनके रिश्ते में खटास आनी शुरू हुई। कुछ चीज़ें ऐसी हुई इस बीच में, सिर्फ शादी के अगले 10, 15, 20 दिन के अंदर, कि उसे लगा कि ये जो रिश्तेदार की वाइफ है इसकी अहमियत कुछ ज़्यादा है इस घर में, ख़ास तौर पर रोहित पर। फिर उसने उस लड़की के बारे में पता करना शुरू किया, उस महिला के बारे में। तो पता चला कि ये रोहित के जिस रिश्तेदार की वाइफ है उसकी शादी 8 साल पहले हुई थी, मतलब 2010 में, और 8 साल तक इन्हें कोई औलाद नहीं हुई, कोई बच्चा नहीं हुआ। 8 साल के बाद उसे एक बेटा हुआ। अब जाहिर सी बात है उसने अपने तरीके से, एक तो वकील थी, सारे लोगों से जान पता करना शुरू किया। अचानक इसे फिर ये हुआ कि ये जो रोहित की उस रिश्तेदार की जो वाइफ है और जो उसका बच्चा है वो एक्चुअली रोहित का बेटा है। अब जैसे ही ये चीज़ उसको, अब या तो ये सच है झूठ है ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन उसने पुलिस को ये कहा और उसके बाद से ही रोहित को लेकर उसका झगड़ा हो गया और वो शादी के 15 दिन के अंदर अंदर वापस अपने मायके इंदौर चली गई और उसने कहा कि अब ये शादी नहीं चलेगी। और उसके बाद वो जुलाई में इंदौर जाने के बाद उसी वक्त डिवोर्स के लिए नोटिस भेजने की बात करती है रोहित से और कहती है कि अब हम साथ नहीं रहेंगे। अब जाहिर सी बात है दोनों के घर वाले उसको समझाते भी हैं कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, इतनी जल्दी फैसला मत लो और हो सकता तुम्हारी गलतफहमी हो। तो फिर वो जुलाई में, जुलाई 2018 में वापस आती है और उसका ये कहना है कि वो रोहित से फिर माफ़ी मांगती है कि मैंने ऐसा शक किया और मैं अपने इस शादीशुदा परिवार को नहीं चाहती हूँ कि टूटे, तो इसलिए हम फिर साथ रहेंगे। उसके बाद वो डिफेंस कॉलोनी के घर में आकर रोहित के साथ रहने लगी। अब डिफेंस कॉलोनी के घर में आकर के जब रहने लगी तो थोड़े दोनों में ये हुआ कि ठीक है, अब जो चीज़ हुई उसके बारे में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे। अब यहाँ से एक दूसरी चीज़ शुरू होती है। अपूर्वा का कहना कि जब डिफेंस कॉलोनी के उस घर में आके रही तब उज्ज्वला जो रोहित शेखर की माँ थी वो भी वहीं रहती थी, लेकिन वो बहुत ही डोमिनेटिंग नेचर की थी। उस घर में सिर्फ उनकी हुकूमत चलती थी। हालत ये थी कि वो अपने, अपूर्वा का कहना था कि मैं अपने बेडरूम के कर्टन यानी पर्दे का या पर्दा तक अपनी पसंद का नहीं लगवा सकती थी, बदलवा सकती थी। जो भी उस घर में होता था वो उज्ज्वला शर्मा के फैसले के हिसाब से, उनके उनके हिसाब से होता था। यहाँ तक कि पूरे घर का खर्च और बाकी चीज़ों के लिए भी उज्ज्वला शर्मा की तरफ देखना पड़ता था और कभी भी उज्ज्वला ने उसे बहू होने का दर्जा नहीं दिया, ये उसने पुलिस को बोला। तो उसके साथ हमेशा सौतेला टाइप का व्यवहार किया गया। लेकिन जब वही रिश्तेदार की पत्नी जब भी घर आती थी तो उसको लेके पूरे घर का बर्ताव बिल्कुल अलग होता था, यहाँ तक कि उसके बेटे को लेकर भी। और ये भी होता था कि उसने कहा कि कई बार मैंने ये सुना जब वो लोग आते थे कि आप ही का तो अपना ही तो बच्चा है, अपने इसी घर का बच्चा है, ये नहीं कि रोहित का, लेकिन इसी घर का बच्चा है।
तो उज्ज्वला शर्मा के बर्ताव से भी वो दुखी हो गई और उसे लगा कि ये तो मतलब बेटा भी सिर्फ उन्हीं के सुनता है, पूरे घर पे उन्हीं की हुकूमत है। फिर इसी बीच में उस महिला रिश्तेदार का आना शुरू होता है, फिर से वही पुरानी चीज़ें शुरू होती है और उसके बाद अब नई चीज़ ये हो गई कि जब भी वो बच्चा आता है तो उस घर में उसका ख़ास ख्याल रखा जाता है और यह है कि तो इसी घर का बच्चा है। तो यहाँ से उसका शक और पुख्ता होता है। उसके बाद फिर एक दिन वसीयत की बात उसे पता चलती है कि डिफेंस कॉलोनी के जिस घर में वो रह रही थी अपने पति रोहित के साथ और साथ में वहाँ सिद्धार्थ रहता था, तो उस प्रॉपर्टी के दो मालिक थे वसीयत में, एक रोहित और एक उसका भाई सिद्धार्थ। सिद्धार्थ की शादी नहीं हुई थी, एक आध जगह शायद मैंने पहले कभी कह दिया हो, लेकिन वो उस, उस कुंवारा था। तो 60% उस घर का मालिकाना हक रोहित के पास था और 40% सिद्धार्थ के पास। साथ में यह भी लिखा था कि अगर इन दोनों भाई में से किसी एक की मौत हो जाती है तो पूरा घर, पूरी प्रॉपर्टी दूसरे भाई के नाम चली जाएगी। ऐसी ही और भी बाकी प्रॉपर्टी को लेकर वसीयत थी, उसमें कहीं अपूर्वा नहीं थी। सिद्धार्थ जो था उसने एक वसीयत करने की बात घर में की, वसीयत हुई नहीं, लेकिन उसने ये किया था कि मैं अपने जो हिस्से की मेरी प्रॉपर्टी है उसमें से कुछ हिस्सा मैं अपने उस रिश्तेदार की वाइफ के बेटे को देना चाहता हूँ, उसी बेटे को जिस बेटे को लेके अपूर्वा को शक था कि ये रोहित का बेटा है। तो जब ये बात घर में हुई और चूँकि ओपनली हुई तो अपूर्वा के कान तक पहुंची, तो उसका शक और यकीन में बदल गया कि आखिर एक दूर के रिश्तेदार के बेटे को घर की वसीयत क्यों दी जा रही है जबकि मेरे नाम पे कुछ नहीं है। तो उसे कहीं ना कहीं लगा कि ये पूरा घर जानता है इस सच्चाई को कि उस रिश्तेदार की जो पत्नी है और उससे जो बेटा है वो बेटा एक्चुअली रोहित का है। तो ये उसके दिमाग में ये बात घर कर गई, पुख्ता यकीन हो गया और यहाँ से फिर लड़ाई शुरू हो गई। और इस बीच में लड़ाई इतनी भी हुई कि फिर डेली डेली की लड़ाई की वजह से उज्ज्वला शर्मा डिफेंस कॉलोनी के घर छोड़कर तिलक लेन के अपने घर में रहने लगी और आती थी कुछ घंटों के लिए, लेकिन यहाँ उन्होंने रहना छोड़ दिया था लगभग रोहित और अपूर्वा के लड़ाई की वजह से। अब उसके बाद ये बात आगे बढ़ती गई, लड़ाई चलती रही, तनाव बढ़ता गया। फिर ये हुआ कि किसी तरह से अब ये मामला जून में था कि अब डिवोर्स का फिर से नोटिस होगा और जून में इनकी शादी जो है, टूट जाएगी और ये दोनों डिवोर्स दे देंगे। और सिर्फ ये कि उस बेटे की वजह से उसने कई बार ये भी कहा था कि ठीक है अगर मैं गलत हूँ तो उस लड़के का डीएनए करा लो बच्चे का और पता चल जाएगा। बल्कि बात ये भी आई थी पूछताछ में कि ये कहानी घूम फिर के एक बार फिर वहीं आ गई थी जो ND TIWARI और रोहित शेखर के बीच में थी, कि रोहित शेखर ने कोर्ट तक पहुंचा कि ND TIWARI मेरे नाजायज़ बाप हैं पर मैं उनकी जायज़ औलाद हूँ और मुझे मेरे बाप का नाम चाहिए। और फिर कोर्ट में और डीएनए और बाकी चीज़ें हुई और आखिर में रोहित शेखर जीता और ND TIWARI बाप साबित हुए। तो यहाँ तो ये था। यही कहानी कहते हैं कि जो झगड़े की एक और वजह हुई, अपूर्वा ने अब यही चीज़ पलट कर रोहित शेखर को बोलना शुरू कर दिया कि उस बच्चे का बाप उसका वो बाप नहीं है बल्कि तुम हो, और अगर तुम मुझे गलत साबित करना है तो तुम डीएनए करा लो। और फिर उसने कहा कि ये मतलब जो शुरुआत थी तुम्हारे और तुम्हारी माँ और ND TIWARI साहब, वापस घूम फिर के फिर सब वही सारी चीज़ें इसी फैमिली में आ रही हैं। तो ये एक अजीब सी चीज़ थी जिससे जाहिर सी बात है गुस्सा आया, फिर लड़ाई भी हुई, लड़ाई बढ़ती गई। फिर ये हुआ था कि जून तक इन लोगों के शायद तलाक हो जाए। इस दौरान में अपूर्वा का कहना है कि इन सारी चीज़ों की वजह से वो बीमार भी रहने लगी। फिर उसके फादर जो है वो अल्जाइमर के पेशेंट थे, तो उनको लेके भी बहुत सारी चीज़ें थी। और ये सारी चीज़ें जब चलती रहीं उसके बाद पंद्रह अप्रैल की तारीख़ आती है जब रोहित शेखर हल्द्वानी से काठगोदाम से अपनी माँ और उसी महिला मित्र के साथ जो रिश्तेदार की पत्नी थी और ड्राइवर और उसके साथ वापस दिल्ली आ रहा होता है, और अपूर्वा वीडियो कॉल कर देती है और उस कार में वो दोनों को एक साथ देखती है और पीते हुए देख लेती है गिलास, क्योंकि कैमरा मोबाइल का घूमता है तो वो दिख जाता है। तो उसको लेके वो फिर जाहिर सी बात है उसके मन में पहले की सारी चीज़ें थी, यहाँ पे और गुस्सा आ जाता है। इसके बाद रात को ये लोग पहुँचते हैं। अब उस रात की जो वो कहानी सुनाती है अपूर्वा पुलिस कस्टडी में, वो पूरी कहानी ये थी कि उस वीडियो कॉल के बाद से ही और उसको देखने के बाद से उसका पारा सातवें आसमान पे था, लेकिन उसने अपने आप को कंट्रोल किया। ये लोग रात को घर आते हैं, उसके बाद ये रोहित को खाना देती है, उसके बाद फिर माँ आती हैं, माँ को भी खाना देती है। और ये जब आए थे घर पे तब उनकी महिला मित्र भी थी जो रिश्तेदार की वाइफ थी, और अपूर्वा का कहना था कि ये दोनों ही ड्रिंक किए हुए थे क्योंकि स्मेल आ रही थी उस महिला से भी, और वीडियो में उसने देख रखा था। तो पूरे रास्ते ये दोनों पीते हुए आए थे और जिस तरीके से खुलेआम पी रहे थे उसको वो बात और बुरी लगी। उसके बाद खाना खाकर खैर माँ जो है और वो उनकी जो महिला रिश्तेदार थी वो तिलक लेन वाले घर चले जाती है, सिद्धार्थ अपने कमरे में चला जाता है, बाकी नौकर अपनी तरफ चले जाते हैं। ये कहती है कि मैं रात को उसके बाद जब सब अपने अपने कमरे में चले जाते हैं तब मैं कपड़ा चेंज करके रोहित शेखर के कमरे में जाती हूँ। तब रोहित शेखर जागा हुआ था। उस वक्त कमरे में जाने के बाद वो सिर्फ पहली लाइन जो बोलती है वो उसी महिला के बारे में पूछती है कि जब तुम लोग आए तब भी वो शराब पी रही थी, तुमने रास्ते में भी शराब पी। और फिर यहाँ से बात आगे बढ़ गई, फिर वही सारी चीज़ें आ गई कि वो महिला है, उससे जो बच्चा है वो भी तुम्हारा है, तो उसको भी गुस्सा आया। लेकिन रोहित बहुत ज़्यादा नशे में था, तो वो उसने कुछ कहा तो इसने कहा कि जब उसने मना किया तो उसने कहा कि तुम झूठ बोल रहे हो, और इसके बाद उसका गुस्सा और बढ़ा और इस गुस्से में दोनों ने एक दूसरे पे हाथ उठाना शुरू कर दिया। लेकिन जाहिर सी बात है रोहित की जो हालत थी वो बहुत ज़्यादा उस तरीके से हाथ उठा नहीं सकता था, काबू कर नहीं सकता था। अगर वो नशे में ना होता तो शायद कहानी अलग होती। और इसके बाद इसी जब वो उसने कुछ रिएक्ट किया उसके बाद अपूर्वा ने कहा कि मुझे तेज़ गुस्सा आया, फिर मैंने उसको पीटना शुरू किया और पीटते पीटते फिर मैंने उसका गला पकड़ा और मैं इतनी गुस्से में थी कि मुझे फिर कुछ याद नहीं, कुछ होश नहीं। उसका गला पकड़ने के बाद मैंने तकिया भी उठाया, तकिया उठाकर उसके मुंह पे रखा। बोली कि उसके बाद जब उसने विरोध करना छोड़ दिया, उसके हाथ पैर ढीले हो गए, उसके बाद वो बिल्कुल शांत हो गया। तब मुझे लगा कि अरे ये मैंने क्या किया, लेकिन उसने कहा कि मुझे पछतावा नहीं हुआ। बोली मुझे उसी वक्त पता चल गया था कि रोहित शेखर मर चुका और मैंने उसे मारा है। और बोली मुझे अंदर पहली बार उस वक्त एक सुकून का की फीलिंग आई और पहली बार मुझे लगा कि मैं अब आज़ाद हूँ, मतलब आज़ादी महसूस कर रही थी। इसके बाद कहती है कि फिर उसने थोड़ा बेडशीट वेडशीट ठीक की और वहाँ से अपने कमरे से निकलती है और अपने बेडरूम में चली जाती है। और वहाँ जाने के बाद थोड़ी देर के लिए उसे लगता है, जब वो थोड़ा कूल होती है कि ये मैंने क्या कर दिया, पर कहती है कि ये मुझे मालूम था कि मैंने गलत किया, लेकिन पता नहीं एक अंदर से ये लग रहा था कि आज मैं आज़ाद हूँ और मैं खुश हूँ, और जो मैं लगभग ग्यारह महीने से ढो रही थी अब उससे मैं आज़ाद निजात पा चुकी हूँ। उसने कहा कि मुझे फिर मतलब कुछ ऐसा बुरा फील नहीं हुआ, ना कुछ ऐसा लगा कि पकड़े जाएंगे, इन सब का डर भी नहीं था। डर से ज़्यादा आज़ादी और खुशी महसूस हो रही थी। और उसके बाद वो जाहिर सी बात उसने कहा कि मैंने इंतज़ार करना शुरू किया कि कोई आए और कोई बताए। फिर उसे एक ये भी था कि शायद चूँकि रोहित का दिल से जुड़ी हुई बीमारियों का इलाज भी हुआ था और शायद उसका हार्ट का ऑपरेशन भी हुआ था, तो ये और उसको नींद आने की बीमारी नहीं थी, तो उसे एक चांस ये लगा था कि शायद रोहित का पोस्टमार्टम ना हो तो हार्ट अटैक की वजह से मरा, सो रहा था और अटैक आया और मर गया, तो वो बच जाएगी, ये उसके दिमाग में था। और इसीलिए उसने बाकी की जो मेकअप किया, जो प्लानिंग की थी पूरी, वो इस हिसाब से की कि वो अपने कमरे में गई, उसके बाद उसने कोई अपने बर्ताव में चेंज नहीं लाया और वेट करने लगी। शाम चार बजे जब नौकर आया, जब उसने देखा तब वो बिल्कुल वैसे बनी कि जैसे पता नहीं क्या हो गया, और फिर फ़ौरन भागते हुए गाड़ी निकालती है, कहती हॉस्पिटल भागना है, रोना धोना सब शुरू कर दिया। उसके बाद अगले तीन दिन तक वो वैसे ही रोती रही, वैसे ही सब कुछ होता रहा। तो उसे एक परसेंट था कि शायद हार्ट अटैक से वो मर गया हो। और उसे ये भी था कि जब उसने उसका गला दाबने की कोशिश की और तकिया से मारा था, तब भी उसे लग रहा था कि शायद उस एक तो पिया हुआ इतना है, नशे में है, और उस वक्त भी उसको ऐसा कोई हार्ट अटैक हो सकता है। तो कहीं ना कहीं पोस्टमार्टम रिपोर्ट में याद है कि नेचुरल डेथ थी हार्ट अटैक से, तो वो बच सकती थी, ये उसने एक्सेप्ट किया। लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने बिल्कुल दूसरी सच्चाई सामने रख दी और जिसके बाद वो पकड़ी गई। तो 48 घंटे तक अपूर्वा जो पुलिस कस्टडी में रही थी, जो क्राइम ब्रांच के लोगों ने पूछताछ की थी, ये उन पुलिस अफसरों के बयान के आधार पर पूरी जो मैंने आपको कहानी सुनाई है, जो क्राइम ब्रांच ने पूछताछ में सामने रखा है। और यही सारी चीज़ें नब्बे दिन के अंदर जो चार्जशीट फाइल होंगी कोर्ट में, क्राइम ब्रांच यही सारी चीज़ें उसमें मेंशन करेगी और इसी के आधार पर एक केस तैयार होगा जिसके ऊपर मुकदमा चलेगा। तो ये थी पूरी कहानी अपूर्वा की।
जो पुलिस कस्टडी में उसने पुलिस को बताया। इस वक्त वो आपको फिर बता दूं कि तिहाड़ जेल में है। आ, अभी बेल के लिए अप्लाई भी नहीं किया, बेल इस वक्त मिलेगा भी नहीं क्योंकि लगभग चार्जशीट एक बार मिल जाए। हालांकि मेरा अपना मानना है कि ये जो पुलिस कस्टडी का जो बयान है, और अगर यही सारी चीज़ें चार्जशीट में दिल्ली पुलिस मेंशन करती है, तो अपूर्वा को मुझे नहीं लगता है कि कत्ल के लिए कोई ज़्यादा बड़ी सज़ा मिलेगी, क्योंकि इसको फिर एक मतलब गैर इरादतन हत्या वाली कैटेगरी में भी ला, लाया जा सकता है। लेकिन ये डिपेंड करेगा कि दूसरे पक्ष का जो वकील है, जो रोहित शेखर की मौत की तरफ से जो भी होगा, जो सरकारी वकील होगा, उनका क्या स्टैंड होता है, वो इस पुलिस के बयान को, इसमें से कौन सी कड़ियों को सामने लाते हैं, कौन सी कमज़ोर कड़ी को सामने लाते हैं, तो वो सारी चीज़ें उसमें तय होंगी। तो <clears throat> ये थी पूरी कहानी। दिल्ली पुलिस की कस्टडी में जो दो दिन रही अपूर्वा, उस दो दिन के अंदर जो कुछ उसने बताया था उसके आधार पर अब आपसे मुलाकात होगी मेरी मंडे को। मंडे को लाइव कोई कहानी सुनाऊंगा आपको। तब तक आप लोग अच्छे रहें, हमेशा खुश रहें, सेहतमंद रहें और इसी तरह पूरे Crime Tak को अपना प्यार देते रहिए। Thank you very much.